वेल्कम बाक तो आरे यूटुब चनल तुम इस वीडियो के अंदर हम इसकस करेंगे क्लास एट का मैस न्चित चप्टर नंबर 4 डेता है जिसके एकस्स 4.1 का क्वेशन नंबर 1st क्वेशन नंबर 1st है यमारे पास में अ सर्वेय वास असर्वेय जो किया गया है सेमी क्लासिकल म्यूजिक, क्लासिकल म्यूजिक, फॉक म्यूजिक, लाइट म्यूजिक इनको जो लोग पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप यहां पर सर्वे किया गया तो यहां पर देखा गया है कि जो सेमी क्लासिकल म्यूजिक को पसंद करते हैं वो 20% पीपल है क्लासिकल म्यूजिक को 10% लोग पसंद करते हैं folk music को 30% लोग पसंद करते हैं और light music को 40% लोग यहां पर पसंद करते हैं according to this data आपको यहां पर in questions के answer देने हैं अब यहां पर देखें फर्स जो part है if 20 people like classical music how many young people were served first जो part है यह बोल रहा है कि 20 people like करते हैं अगर classical music को तो आपको बताना है how many young people were served तो कितने लोगों का यहां पर survey किया गया है total number of people's जो है वो कितने number of people's का survey यहां पर किया गया है यहां पर देखें question में कहीं पर यह नहीं दियावा है कि कितने number of people's का survey किया गया है तो यहां पर इस जो first वाला part है 20 people like करते हैं classical music इससे ही आपको इसका अंसर देना है कि total number of people यहाँ पर कितने लोगों का यहाँ पर survey किया गया है यह आपको बताना है अब देखिए हम कैसे करेंगे यहाँ पर total number of people अगर हमें नहीं पता तो हम यहाँ पर x मान सकते है total number of people को तो total number of people को यहाँ पर हम क्या करेंगे x यहाँ पर assume कर लेंगे अब देखे जो यहां पर दियावा है 20 people like करते है अगर classical music को तो देखे total number of people का वैसे देखे यहां पर 20 people like करते है classical music और अगर percentage में अगर हम देखे तो percentage में 10% लोग classical music को पसंद करते हैं तो हम यह कह सकते न कि टोटल नंबर और पीपल का जो 10% है वही हमारे 20 पीपल होंगे अगर मैं यहाँ पर classical music अगर बताऊं classical music कितने लोग पसंद करते हैं तो total number of people का 10% लोग classical music पसंद करते हैं तो हम यहाँ पर हम क्या करेंगे सबसे पहले total number of people को हम क्या करनेंगे let करनेंगे अब number of people जो है जो classical music पसंद करते हैं तो हम ले लेते हैं यहाँ पर 10% of total number of people जैसा कि अभी मैंने आपको बताया हूँ अब 10% जो होता है 10% मतलब होता 10 by 100 total number of people हमने assume किरा x तो यहाँ पर into में x हमने लिख दिया तो 1 by 10 जीरो से जीरो हमारे reduce हो जाएगा तो 1 by 10 into x हमने यहाँ पर ले लिया अब देखी हमने 1 by 10 into x अब यहाँ पर अपने को question में given था 20 people like करते हैं classical music को तो number of people who like classical music जो है वो कितना है 20 और number of people who like classical music according to अगर हमने निकाला है 1 by 10 x के term में वो कितना निकाला है 1 by 10 into x तो 1 by 10 into x और is equals to यहाँ पर हम लिख सकते हैं 20 clear है बात समझ में आ रही है अब देखिए यहाँ पर x तो यहीं पर रहेगा 1 by 10 को अगर हमें वहाँ पर transpose करेंगे तो यह रहसी प्रोकर हो जाएगा तो 1 by 10 transpose हो जाएगा 10 by 1 हो जाएगा तो 20 into 10 by 1 कितना होता है 200 तो 20 into 10 जो हो गया वो कितना हो गया x की value आगे 200 तो x जो था वो क्या था total number of people जिनका survey किया गया वो था तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि total number of people जो है जो की x है 200 है तो 200 people का हमारे यहाँ पर क्या किया गया survey किया गया clear इस तरीके से इस question को solve करना है language बहुत easy से मैंने यहाँ पर लिखी है तो आप इस language का use करके आप इस question को solve कर सकते है चलिए अब second part देखते है second part है which type of music is like by the maximum number of people ठीक है तो यहाँ पर आपके पास में देखिए which type of music is like by the maximum number of people इसका answer आपको देना है तो यहाँ पर देखिए semi classical music को 20% लोग पसंद करते हैं classical music को 10% लोग पसंद करते हैं fork music को 30% लोग पसंद करते हैं और light music को हमारे 40% लोग यहाँ पर पसंद करते हैं अब देखिए यहाँ पर सबसे पहली बात इसने बोला maximum number of people तो आप percentage ही देख देते हैं तो percentage सबसे ज्यादा percentage इसका आ रहा है light music का percentage सबसे ज्यादा आ रहा है तो light music को सबसे ज्यादा लोग पसंद करते हैं तो pie chart को देखके ही यहाँ पर अंसर निकल रहा है तो in the pie chart maximum percentage shown 40% so हम कह सकते therefore maximum number of people like light music clear है बत चली पाठ थर्ड हमारा क्या था थर्ड पाठ था if a cassettes company were to make thousand CDs how many of each type would they make यह कह रहा है अगर cassette company thousand CDs बनाती है तो हर एक का आपको बताना है कि semi classical music की कितनी CD होगी classical music की कितनी CD होगी फॉक music की कितनी CD होगी और light music की कितनी CD होगी तो देखे जो पसंद करते हैं semi classical music को 20% लोग पसंद करते हैं तो अगर जो लोग पसंद कर रहे हैं तो वही CD वो purchase करेंगे तो कुल मिला कि यहाँ पर इनका ही percentage निकालना है आपको तो हम कैसे निकालेंगे यहाँ पर तो देखे की question था, if a cassette company were to make 1000 CD, how many of each type would they make? तो आपको दियावाय semi classical music को 20% लोग पसंद करते हैं, classical की 10% है, fog की 10% है और light की 40% है, अभी मैंने बताया है जो लोग पसंद करते हैं वही CD वो purchase करेंगे, तो कुल मिला के हम यह कह सकते हैं कि सर का हम निकाल लेते, तो light music का semi classical music का, classic का, fog का देखे total CDs to make percentage into 1000, तो हम कह देते हैं, semi classical music यहाँ पर देखे, semi classical music है, तो 20% of 1000 हमने निकाला, तो कितना आया, 200, ऐसी classical music है, तो classical music का हम निकालेंगे, 10% of 1000, तो 100 आगया हमारा, fog music का निकालेंगे, तो 30% of 1000, तो 300 आजाएगा, ऐसी light music का निकालेंगे, 40% of 1000, तो 400 आएगा, तो सा पारी की है, हमारी CD आगे, 400 CD तो हमारी light music की है, fog music जो था, उसका 300 है, classical music जो है, 100 CDs है, और semi classical की 100, तो हम कह सकते है, therefore the cassettes company should make 400 CD तो उसने light music की बनाई है, 300 CDs fog music की बनाई है, 100 CDs जो है, वो classical music की है, और 200 CDs जो है, semi classical music की है, अगर आप इसका total करते हो, तो total निकल के आएगा, 1000 CDs, ज इवन, clear, इस तरीके से इस question को आपको solve करना है, तो उमीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आए होगी, अगर वीडियो पसंद आई है, तो please like कीजिए, share कीजिए, चैनल को subscribe कर लिजेगा, bell icon को जरू प्रेस कर लिजेगा, जिससे की upcoming videos के notification आपको time to time मिलते रहे, thank you so much.